Hello everyone, welcome on my YouTube channel. अगर आप ए से लेकर जेड तक सभी stock की डिटेल एनालिसिस पर वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो में हम utlracab India limited company की डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं, तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस कंपनी के शेयर प्राइस ऑलमोस्ट तीस रुपये और आज के दिन बीस परसेंट की तेज़ी हमें देखने को मिली। पिछले पाँच दिन में चौबीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए, एक महीनों में तेईस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, पिछले छः महीनों में साढ़े चार परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, एक साल में साढ़े नौ परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, पिछले पाँच सालों में इकतालीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न और मैक्सिमम रिटर्न्स की बात करें तो चार सौ अस्सी परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए। इस कंपनी ने काफ़ी अच्छा रिटर्न्स यहाँ पे दिया है, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो। तीन जुलाई दो हज़ार बीस को इस stock की कीमत मात्र दस रुपये थी, अभी ये उनतीस रुपये देखने को मिल रहा है। कंपनी के फंडामेंटल्स एंड बिजनेस की बात करें तो ये जो कंपनी है electronic wires supplier exporting and manufacturing sector में काम कर रही है। मार्केट कैपिटलाइजेशन दो सौ इक्यासी करोड़ का है। stock का लो सोलह रुपये अस्सी पैसा, stock का ही चौंतीस रुपये। पी की बात करें सिक्सटी थ्री पॉइंट सिक्स है, बुक वैल्यू पंद्रह रुपये, डिविडेंड यील्ड जीरो जीरो है, कंपनी कोई भी डिविडेंड नहीं दे रही है। आर ओ सी बारह परसेंट है, रिटर्न ऑन इक्विटी बारह परसेंट, फेस वैल्यू दो रुपये की है, प्रमोटर होल्डिंग बासठ परसेंट की है और प्लेस शेयर्स जीरो है, कंपनी की कोई भी शेयर्स प्लेस नहीं है। डेप्ट इक्विटी की बात करें वन पॉइंट टू सिक्स है, यानी कंपनी पर छत्तीस करोड़ का डेप्ट है। यहाँ बात करें कंपनी के quarter on quarter basis result की, जैसा कि हम सेल्स से बात करें तो कंपनी के सेल्स इस सितंबर क्वार्टर में इंक्रीज हुई है छब्बीस करोड़ से इकतीस करोड़, और यहाँ पे प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी का प्रॉफिट भी यहाँ पे बढ़ते हुए देखने को मिला है। और इस तेज़ी का एक मेन रीज़न ये भी हो सकता है क्योंकि कंपनी की यहाँ पे सेल्स में और प्रॉफिट में ग्रोथ देखने को मिली। ईयर ऑन ईयर बेसिस की बात करें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस भी प्रॉफिट्स बढ़ते हुए देखने को मिला, एक करोड़, दो करोड़, तीन करोड़ एंड अभी चार करोड़ का। बैलेंस शीट में कंपनी के रिजर्व्स यहाँ पे दस करोड़ के हैं और यहाँ पे बोरोइंग्स की बात करें तो छत्तीस करोड़, यानी अभी भी कंपनी पे थोड़ा डेप्ट ज़्यादा है। यहाँ बात करें कंपनी के प्रमोटर होल्डिंग की तो कंपनी के प्रमोटर्स के पास सिक्सटी टू परसेंट के स्टेक्स हैं और पब्लिक होल्डिंग थर्टी सेवन परसेंट हमें देखने को मिले हैं। बीएसई पर इस stock के एनालिसिस करते हैं तो आप यहाँ देख सकते हो कंपनी ने हाल में ही दो शेयर के बदले एक शेयर बोनस दिया है और साथ ही दस रुपये की फेस वैल्यू से दो रुपये की फेस वैल्यू पे stock को स्प्लिट किया गया है। दो हज़ार सोलह में भी दो शेयर के बदले एक शेयर यहाँ पे बोनस दिया है, यानी कंपनी ने दो बार बोनस दिया है और एक बार stock को स्प्लिट किया है। इस वजह से इस stock की कीमत यहाँ पे उनतीस रुपये देखने को मिल रही है। तो क्या इस कंपनी के शेयर को हमें खरीदना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए? जैसा कि यहाँ कंपनी के बिजनेस एंड फंडामेंटल्स की बात करें तो कंपनी के फंडामेंटल्स हमें यहाँ इंप्रूवमेंट देखने को मिले, बट अभी कंपनी पे डेप्ट भी ज़्यादा है, यानी ऑलमोस्ट छत्तीस करोड़ का।
अगर आप इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो कम क्वांटिटीज़ के साथ इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि आपको काफ़ी ज़्यादा पेशेंस भी रखना पड़ सकता है। तो क्या आपके पोर्टफोलियो में इस कंपनी के शेयर है, नीचे comment करके बताइए और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब शेयर कीजिए। Thank you.